फाइलम आर्थ्रोपोड्स के अंदर ecdysis का प्रोसेस क्या है, इस मॉड्यूल में हम इस प्रोसेस को इन डिटेल से आपके साथ डिस्कस करेंगे। अब आर्थ्रोपोड्स एनिमल्स हैं, इन्होंने ग्रो करना है, इनके अंदर एक्सोस्केलेटन है, एक्सोस्केलेटन में क्यूटिकल है। अब इसकी ग्रोथ जो है इतने एक्सोस्केलेटन के साथ इम्पॉसिबल है, तो जब भी आर्थ्रोपोड्स ने ग्रो करना होगा तो उसमें ये अपने एक्सोस्केलेटन को periodically they usually shed off, यानी ये आहिस्ता आहिस्ता उतारना शुरू कर देते हैं। अब जब ये इस उतारना शुरू कर देते हैं तो इस प्रोसेस को हम कहेंगे मोल्टिंग, और मोल्टिंग जो है फिनोमिना जो है that is called ecdysis. Ecdysis जो है this is derived from a Greek word ecdysis, यानी गेटिंग आउट। अपने एक्सोस्केलेटन से उस वक्त इनकी बॉडी एक्सपोज नहीं होती, they are without any skeleton. अब एक्डाइसिंग मोल्टिंग है क्यूटिकल की, बहुत से इनवर्टिब्रेट आर्थ्रोपोड्स के अलावा भी कुछ Invertebrates के अंदर ये प्रोसेस बहुत कॉमन है और उसको हम कहते हैं एक्डाइसोजोआ। अब क्यूटिकल जो है इन एनिमल्स का that normally forms largely inelastic exoskeleton. This is usually shed off, यानी अगर एक कॉकरोच की टिपिकल एग्जांपल हम देख लें तो कोई भी इंसेक्ट जो है अपनी लाइफ में कुछ स्टेजेस से गुजरता है जिसको हम मोल्टिंग कहते हैं, और ये मोल्टिंग का प्रोसेस एक दफ़ा भी हो सकता है, दो दफ़ा भी हो सकता है, थ्री फोर टाइम्स भी हो सकता है। और उस दौरान जो का पीरियड में जो एनिमल है उसको हम इंस्टार कह देते हैं। तो जो प्रोसेस है बिटवीन टू एक्डाइकल स्टेजेस, उसमें न्यूसेंट एनिमल जो है वो ऑलमोस्ट एक्सपोज हो सकता है, that is in danger. फिर इसके अंदर जो इसका एक्सोस्केलेटन इन इलास्टिक है, it is shed during the growth, और जब इसकी ग्रोथ कंप्लीट हो जाती है तो उसके ऊपर एक नई कवरिंग अपीयर हो जाएगी। और जो रेमिनेंट्स हैं, यानी कि जो ओल्ड एक्सोस्केलेटन था उसके लिए अब जो हम टर्म यूज़ करेंगे वो है एक्सुवी, यानी ये वहीं पर ही रह जाएगा। और मोल्टिंग के बाद आर्थ्रोपोड्स जो हैं इसको अब हम डिस्क्राइब करेंगे एज टेनिरल, आ कैलो, ये फ्रेश पेल और सॉफ्ट बॉडीड एनिमल्स होंगे। फिर इसके अंदर जब ये नए एनिमल्स बन जाएंगे तो इसके अंदर वन या टू आवर्स के अंदर अंदर जो है क्यूटिकल के अंदर हार्डनिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, क्यूटिकल के अंदर डार्कनिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। जब हार्डनिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और इसके अंदर वैक्सिंग का प्रोसेस भी कंप्लीट हो जाएगा, फिर इसके अंदर टैनिंग का प्रोसेस आएगा। टैनिंग मीन इसकी क्यूटिकल का कलर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता डार्क होना शुरू हो जाएगा। और टैनिंग का प्रोसेस जो है इसको आप ये समझ सकते हैं कि जिस तरह से लेदर जो की फॉर्मेशन होती है उसकी लेदर की बनने में मुख्तलिफ़ किस्म के मराहिल होते हैं और सबसे आखिर में उसकी टैनिंग का मरहला आता है। इसी तरह से ही एक्सोस्केलेटन को मोल्टिंग के दौरान, ecdysis के दौरान इन्हीं मराहल से गुजरना पड़ता है जो कि लेदर की टैनिंग में यूज़ होते हैं। अब ecdysis जो है इसके कुछ फ़ायदे भी हैं और कुछ इसके नुकसानात भी हैं। ecdysis का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जो एनिमल के डैमेज टिश्यूज़ होते हैं वो उतर जाते हैं और जो मिसिंग लिम्स हैं उनकी रीजनरेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, या जो भी बॉडी पार्ट्स लॉस्ट हो गए थे, डैमेज हो गए थे, उनकी सब्सटेंशियल रिकवरिंग हो जाएगी। दूसरा, इसके अंदर कंप्लीट रीजनरेशन होगी। कंप्लीट रीजनरेशन जो कि एनिमल को रिक्वायर्ड होती है ग्रोथ के लिए, उस दौरान उस एनिमल को सेवरल मोल्टिंग फेजेस से भी गुजरना पड़ेगा और जो स्टम्प है that will become little larger with each molt. हर मोल्टिंग के बाद एनिमल का यानी साइज़ जो है वो इंक्रीज़ करेगा अनटिल अनटिल वो एनिमल जो है अडल्ट हो जाएगा और अपने नॉर्मल बॉडी साइज़ को एक्वायर करेगा, जो कि उसका मौजूद होना अडल्ट लाइफ के लिए ज़रूरी है। दिस इज़ द एनिमल जो कि आफ्टर मोल्टिंग है। अब इसके अंदर डिफरेंट स्टेप्स से ecdysis का प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो चुका है और इसने अपने उस साइज़ को अटेन कर लिया है जो कि इसको अपनी अडल्ट लाइफ गुजारने के लिए required. This is a typical arthropod which is here after completing the ecdysis. अब ये यहाँ पर इसने अपने ओल्ड शेल जो है या ओल्ड इसकी लेयर है that is normally shed off और इससे नई फॉर्मेशन जो है वो एक्सोस्केलेटन की हो गई है।